Hello everyone, welcome back to Tayari online. मैं हूं सुधा। आज की वीडियो में हम 7 अप्रैल 2021 के Daily Current Affairs MCQ के बारे में जानेंगे और साथ ही आपको बताए जाएंगे प्रश्नों से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को आप अंत तक देखें। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन करें टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही GK current affairs and latest updates पाने के लिए TAYARI Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और आप हमसे जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, अनिल देशमुख ने हाल ही में किस राज्य के गृह मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है? तो देखिए, अनिल देशमुख ने महाराष्ट्र राज्य के गृह मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अनिल देशमुख भ्रष्टाचार के आरोपों के चलते सुर्खियों में बने हुए हैं। इन पर मुंबई पुलिस के पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह ने वहां के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे को एक चिट्ठी लिख करके यह आरोप लगाया है कि आपके गृह मंत्री 100 करोड़ रुपए मांग रहे हैं। तो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स में वही सारी बातें हैं कि अनिल देशमुख ने महाराष्ट्र राज्य के गृह मंत्री पद से इस्तीफा दिया है और उनकी जगह ले रहे हैं दिलीप वलसे पाटिल। अनिल देशमुख के ऊपर भ्रष्टाचार की कहानी शुरू होती है मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के पास विस्फोटक मिलने से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में कौन सा राज्य कोरोना मरीजों का विश्व का सबसे बड़ा संक्रमण हॉटस्पॉट बन गया है? तो देखिए, सबसे बड़ा विश्व का सबसे बड़ा संक्रमण हॉटस्पॉट बना है महाराष्ट्र राज्य। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, भारत का महाराष्ट्र राज्य कोरोना मरीजों का विश्व का सबसे बड़ा संक्रमण हॉटस्पॉट बन गया है। पिछले 24 घंटों के दौरान सत्तावन हजार से ज़्यादा मरीज कोरोना के मिल रहे हैं और यह राज्य पूरी दुनिया में संक्रमित मरीजों के मामले में पहले स्थान पे है। साथ ही पुणे देश का सबसे ज़्यादा संक्रमितों की संख्या वाला शहर बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात की कितने साल की बच्ची दृष्टि जायसवाल ने एक मिनट में चौंसठ बार फॉरवर्ड वॉकओवर करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो देखिए, दृष्टि जायसवाल हैं सात साल की। सात साल की दृष्टि जायसवाल ने एक मिनट में चौंसठ बार फॉरवर्ड वॉकओवर करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। चलिए उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, गुजरात राज्य की सात साल की बच्ची दृष्टि जायसवाल ने एक मिनट में चौंसठ बार फॉरवर्ड वॉक ओवर करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। लेकिन अभी इस रिकॉर्ड की गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की तरफ से आधिकारिक घोषणा किया जाना बाकी है। इससे पहले यह रिकॉर्ड एक 22 साल के एथलेटिक के नाम था। फॉरवर्ड वॉक ओवर इसे कहा जाता है गुलाटियां मारना।
और जिम्नास्ट में इसे फ्रंट वॉक ओवर कहते हैं। दृष्टि ने चार साल से ही इसकी प्रैक्टिस शुरू कर दी थी और वह पूरे दिन में तीन बार इसकी प्रैक्टिस करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में कौन सा रेलवे जोन भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकरण रेलवे जोन बन गया है? तो देखिए, भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकरण रेलवे जोन बन गया है पश्चिमी मध्य रेलवे। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, राजस्थान में कोटा चित्तौड़गढ़ रेलवे स्टेशन के विद्युतीकरण के साथ ही पश्चिमी मध्य रेलवे भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकरण रेलवे जोन बन गया है। यह ध्यान रखने की बात है कि भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकरण रेलवे जोन कौन सा बन गया है? तो पश्चिमी मध्य रेलवे, जिससे रेल क्षेत्र से गुजरने वाली ट्रेनों को अब तेज गति से चलाया जा सकता है। चलिए अब आपको यह बता दिया जाए कि पश्चिम मध्य रेलवे का निरीक्षण किसने किया है? तो पश्चिम मध्य रेलवे का निरीक्षण किया है दिल्ली के मुख्य रेल संरक्षा आयुक्त एस के पाठक ने। उन्होंने कोटा चित्तौड़गढ़ सेक्शन के श्रीनगर से जलंधरी रेलवे स्टेशन तक 23 किलोमीटर सेक्शन का 30 मार्च को निरीक्षण किया है। उन्होंने बिजली के इंजन को 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ाकर निरीक्षण किया। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि मध्य पश्चिम रेलवे देश का पहला पूर्ण विद्युतीकरण जोन बन गया है। इससे यात्रा के समय में कमी व पर्यावरण सुरक्षा जैसे लाभ मिलेंगे। इसमें कोटा मंडल का नब्बे हजार तीन सौ चौवालीस किलोमीटर सेक्शन शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ए आई आई बी ने हाल ही में भारत के किस राज्य को 300 मिलियन डॉलर के ऋण देने के लिए मंजूरी दे दी है? तो देखिए, भारत के पंजाब राज्य को 300 मिलियन डॉलर के ऋण देने की मंजूरी दी गई है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के द्वारा। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, विश्व बैंक एवं एशियाई बुनियादी ढांचा निवेश बैंक ए आई आई बी ने हाल ही में पंजाब को नहर पानी पर आधारित पेयजल परियोजना के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण देने की मंजूरी दे दी है, जिसका उद्देश्य है गुणवत्तापूर्ण पेयजल सुनिश्चित करना। तो देखिए, 30 वर्षों के लिए पानी की मांग को पूरा करने के लिए यह डिजाइन किया गया है। यह जो है वह 2025 के लिए 14.51 लाख और 2055 के लिए 22.1 लाख की अनुमानित आबादी वाले अमृतसर के निवासियों को लाभान्वित करेगा। अमृतसर के लिए नहर आधारित जल आपूर्ति परियोजना को Messrs Lords and Trubo Limited सात सौ चौरासी दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए की अनुबंध राशि प्रदान की गई है। किसे प्रदान की गई है तो ये ध्यान रखना है आपको, Messrs Lords and Trubo Limited को। उसके बाद लुधियाना परियोजना की कुल अनुमानित डिजाइन बिल्ड लागत होगी एक हज़ार तिरानवे दशमलव नौ दो करोड़ रुपए और इसके पूरे होने की और इसके पूरे होने की अवधि है छत्तीस महीने। चलिए अब आपको बता दें एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के अध्यक्ष कौन हैं, तो देखिए इनके अध्यक्ष हैं जीन लिकुन। ए आई आई बी का मुख्यालय चीन की राजधानी बीजिंग है। इसकी स्थापना की गई थी सोलह जनवरी दो हज़ार सोलह में। पंजाब के सीएम हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, पंजाब के राज्यपाल हैं वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य हाल ही में शादी के लिए जबरन धर्मांतरण पर कानून पारित करने वाला देश का तीसरा राज्य बन गया है? तो देखिए देश का तीसरा राज्य बना है गुजरात। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए गुजरात जो है वह हाल ही में शादी के लिए जबरन धर्मांतरण पर कानून पारित करने वाला देश का तीसरा राज्य बन गया है। इस कानून को पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश और दूसरा राज्य है मध्य प्रदेश। जबरन धर्मांतरण कराने पर तीन से पाँच साल तक की कैद की सजा का प्रावधान है। चलिए गुजरात के बारे में जान लेते हैं। तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में कौन सा नौसैनिक अभ्यास शुरू हुआ है? तो देखिए हाल ही में जो नौसैनिक अभ्यास शुरू हुआ है उसे हम कहेंगे ला पेरोज। चलिए आपको ला पेरोज के बारे में बताया जाए। यह अभ्यास जो है वह शुरू किया जा रहा है बंगाल की खाड़ी में। इस अभ्यास में अन्य क्वाड देश जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका शामिल हैं। यह अभ्यास 5 अप्रैल से 7 अप्रैल के बीच आयोजित किया जाएगा। इस अभ्यास में भारत नौसेना जहाज आईएनएस सतपुड़ा और आईएनएस किल्टन के साथ P eighty one launch range maritime patrol aircraft पहली बार इसमें शामिल हो रहा है। भारतीय नौसेना के जहाज और विमान, फ्रांसीसी नौसेना, Royal Australian Navy, Japan maritime self defence force और अमेरिकी नौसेना के जहाज़ों के साथ इस अभ्यास में शामिल होंगे। अब यहाँ देखिए इस अभ्यास में फ्रांस की ओर से शामिल हो रहा है टोनरेर और फ्रीगेट सरकुफ।
वहीं अमेरिका की ओर से शामिल हो रहा है उभयचर परिवहन डॉक जहाज समरसेट। ऑस्ट्रेलिया की ओर से Her Majesty Australian ship Anzac. Japan की ओर से Japan maritime self defence ship destroyer Akon, जो जापान का प्रतिनिधित्व करेगा। इस अभ्यास का महत्व क्या है? तो देखिए, इस अभ्यास का महत्व है मैत्रीपूर्ण नौसेनाओं के बीच उच्च स्तर के तालमेल, समन्वय और अंतर संचालन को प्रदर्शित करना। इस अभ्यास में भारतीय नौसेना की हिस्सेदारी मैत्रीपूर्ण नौसेनाओं के साथ साझा मूल्यों को दर्शाती है। यह अभ्यास जो है समुद्र की स्वतंत्रता और एक खुले समावेशी हिंद प्रशांत क्षेत्र और एक नियम आधारित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के प्रति प्रतिबद्धता सुनिश्चित करता है। तो ये है महत्वपूर्ण बिंदु इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोत पतन परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने हाल ही में कौन सा राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया है? तो देखिए, अभी हाल ही में मनाया गया है अंठावनवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए तो हाल ही में अंठावनवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया है, जिसका थीम जो है वह भारत सरकार की पहल पे आत्मनिर्भर भारत की तर्ज पर कोविड नाइन्टीन से आगे सतत नौ परिवहन, ये है इसका थीम, आपको याद रखना है। और साथ ही इस अवसर पर स्मारिका के रूप में ई मैगजीन लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर क्या है? तो देखिए, इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा द्वारा बनाया गया एक यान है। चलिए इसके बारे में आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट्स बता दिया जाए तो यहाँ देखिए, नासा ने हाल ही में यह घोषणा किया है कि इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर को मंगल की सतह पर सफलतापूर्वक रख दिया गया है और वह अपनी पहली उड़ान के लिए तैयार है। इंजेन्यूटी दूसरे ग्रह में संचालित उड़ान का एक प्रौद्योगिकी प्रदर्शन है। नासा इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर की मदद से परीक्षण उड़ानों का प्रदर्शन करेगा। अब देखिए, इस हेलीकॉप्टर की मुख्य चुनौती क्या है? तो इसकी मुख्य चुनौती है इसे 130 डिग्री फ़ारेनहाइट के कम तापमान में जीवित रहना होगा। इस तरह के कम तापमान इस क्राफ्ट पर बैटरियों को फ्रीज और क्रैक कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, जस्टिस एन वी रमन होंगे भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश। ये हैं जस्टिस एन वी रमन, ये देश के 48वें मुख्य न्यायाधीश हैं। एन वी रमन का पूरा नाम है नुथालापति वेंकटा रमन। इनका जन्म 27 अगस्त 1957 में आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले के पोन्नवर गांव में हुआ है और यह एक कृषक परिवार से थे। चलिए इनसे रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखें, भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने एस ए बोबडे द्वारा की गई सिफारिश को स्वीकार करते हुए न्यायमूर्ति एन वी रमन को भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है। जस्टिस रमन का कार्यकाल 26 अगस्त 2022 तक होगा। 17 फरवरी 2014 को सुप्रीम कोर्ट में पदोन्नति से पहले जस्टिस रमन दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। न्यायमूर्ति एन वी रमन, इनका पूरा नाम नूतलपति वेंकट रमन, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। वे 8 साल से सर्वोच्च न्यायालय में कार्य कर रहे हैं। 24 अप्रैल 2021 को भारत के मुख्य न्यायाधीश का पद संभालेंगे। यहाँ वही सारी बातें हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ और उनके कार्य से संबंधित बातें हैं। तो चलिए मैं आपको एक बार बता देती हूँ ताकि ये आपको याद हो जाए। एन वी रमन का जन्म आंध्र प्रदेश में 27 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ और आंध्र प्रदेश में कहाँ हुआ यह भी पूछा जा सकता है, तो आंध्र प्रदेश के कृष्ण जिले में। कृष्ण जिले के किस गांव में हुआ, तो देखिए कृष्ण जिले के पोन्नावरम गांव। मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ उस जगह का नाम ताकि आपको याद रहे। पोन्नावरम, कृष्ण जिले के पोन्नावर ग्राम में हुआ। छात्र के रूप में उन्होंने 1975 में आपातकाल के दौरान नागरिक स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया। उन्होंने अधिवक्ता के रूप में 10 फरवरी 1983 को एनरोल किया था। वे 27 जून 2000 को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के अस्थायी न्यायाधीश बने। 2 सितंबर 2013 को उन्हें दिल्ली उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया था और 17 फरवरी 2014 को वे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बने थे। तो ये सभी उनसे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं। Daily current affairs एमसीक्यू का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और साथ ही हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं आपसे नए दिन नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।